ये जो अभियान शुरू हुआ है शासन का एक अभिनव पहल है और इसमें जो मातृशक्ति है उनके जागरूकता बढ़ाने के लिए और उनके सुरक्षा के संबंध में जितने भी कानून हैं, जितने भी योजनाएँ हैं, उन सबसे उनको अवगत कराने के लिए किया जा रहा है। और जैसा कि पूर्व में भी शासन ने कई अपराधों में मृत्युदंड और आजीवन कारावास के जो कानून है वो बढ़ाए हैं और जो पूरे शासन है वो महिला सुरक्षा के लिए बहुत ही सजग है और इसी क्रम में ये पंद्रह दिन का जो प्रोग्राम है वो चालू किया गया है और इसमें हम लोग थाने स्तर पर, गाँव स्तर पर, तहसील स्तर पर, हर जगह पर ये जागरूकता अभियान को ले जाएँगे और हम लोग प्रयास करेंगे कि एक एक माँ बहन बेटी जो है सब तक ये जो शासन का मैसेज है वो पहुँचे कि कोई भी अपराध या घटना को वो स्वीकार ना करें और आगे आकर थाने में रिपोर्ट करें और उस पर पुलिस उनका पूरा सहयोग करेगी।
मध्य प्रदेश में चलाया जा रहा है। पंद्रह दिसंबर से छब्बीस जनवरी तक ये अभियान रहेगा और हमारी मातृशक्ति का हम लोग सम्मान करते हैं। जिस भी परिवार में, समाज में मातृशक्ति का सम्मान होता है, वहाँ लक्ष्मी विराजती है। और हम यही चाहते हैं कि यदि हम स्कूल में जाते हैं और सरस्वती की पूजा करते हैं और माँ सरस्वती से प्रार्थना करते हैं, तमसो माँ ज्योतिर्गमय, हमें अंधेरे से निकाल कर ज्योति की ओर ले जाना, हमारी सद्बुद्धि देना। हम दीपावली आती है, लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं और लक्ष्मी जी से प्रार्थना करते हैं, शुभ लक्ष्मी हमारे घर में पधारना। और जब शक्ति की आवश्यकता होती है तो दुर्गा की हम पूजा करते हैं, उपवास रखते हैं, व्रत रखते हैं। और यदि हम सामाजिक जीवन में भी मातृशक्ति का सम्मान करते हैं तो हम लोगों को करते भी हैं और हमारी परंपरा भी है। और यह अभियान चल रहा है और जो लोग मातृशक्ति का सम्मान करते हैं और जो मातृशक्ति को बचाने का काम करते हैं, हम देखते हैं आज के समय में छेड़छाड़ ज़्यादा होती है, पुलिस के कप्तान और पुलिस विभाग उसमें लगा रहता है और हम लोग भी सामाजिक क्षेत्र में जाते हैं। यदि महिलाओं को कोई आवश्यकता होती है सरकार की योजनाओं की, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान या केंद्र सरकार के नरेंद्र मोदी जी की, प्रधानमंत्री जी की, उन योजनाओं का लाभ भी हम बहनों को दिलाते हैं। यह अभियान लोगों मा, माताओं बहनों को जागरूक करने के लिए अभियान है। ये छब्बीस जनवरी तक चलने वाला है। इस अभियान में हम जो भी जहाँ भी बेटियों को पढ़ाने में, लिखाने में या अन्य प्रकार की सहायता करते हैं, उन लोगों का हम सम्मान भी करेंगे। और हम यही चाहते हैं कि हर जगह माताओं बहनों का सम्मान होना चाहिए। हमारी संस्कृति भी यही कहती है और हम इस अभियान में तन्मयता से जुड़ेंगे और बहनों को भी जागरूक करेंगे। और मैं आज इस अवसर पर हम बच्चियों से, बेटियों से ये अपील करता हूँ, वो स्कूल में जाती है, यदि कोई छेड़ता है, टोकता है तो वो पुलिस में रिपोर्ट कराए, सामाजिक कार्यकर्ता या जनप्रतिनिधि को बताए, जिससे कि हम उनका इलाज ठीक से कर सकें। ये हमारी परंपरा रही है और मैं आज इस अवसर पर ये जो अभियान है, ये माननीय शिवराज सिंह जी चौहान साहब ने चलाया है, मैं इस अभियान का स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान चौथी बार जब से मुख्यमंत्री बने हैं, वो दृढ़ता के साथ निर्णय ले रहे हैं।
और उनके निर्णय स्वागत योग्य है, चाहे किसान के मामले में हो, चाहे पत्थर फेंकने वालों के मामले में हो, या या हम धर्मांतरण के मामले में हो, या बहन बेटी के सम्मान के मामले में हो। उनने यहाँ तक कि पचास प्रतिशत का आरक्षण बहनों के लिए राजनीति में भी दिया है और नौकरी में भी दिया है। तो यह एक अभियान जो चला है यह बहुत ही स्वागत योग्य है। मैं इसका स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ।